कोरोना के वज़े से पूरे देश में लॉक डाउन है, फ्लाइट रुकी हुई है, ट्रेन रुकी हुई है, लेकिन लॉक डाउन की मियाद जो है वो तीन माई तक रखी गई है किंद्रे सरकार के जरीए वैसे में अगर तीन माई के बाद एरपोर्ट शुरू होते हैं, तो किस तरीके की सुरक्षा इंतिजामात रहेंगे, क्योंकि कोरोना है, चूने से फैलने वाली ये बिमारी है, तो इस वक्त हम मौझूद है आमदबाद एरपोर्ट पर और यहाँ पे खास इंतिजाम किये गया है, ताकि उस पे कोई भी बैठे नहीं, जो पैसेंजर यहाँ पे आते हैं, वो दो सीट, तीन की सीट की जगए, उसमें सिर्फ दो ही लोग बैठे ताकि एक प्रॉपर सोशल डिस्टन्स को भी मेंटेंग किया जा सके, तो वही जब वो अपना लगेज लेकर आएंगे तो लगेज के लिए भी जो सकैनिंग मशीन है, उसके लिए खास एक सोशल डिस्टन्स का यहाँ पे सिंबॉल बनाया गया है, यहाँ से लेकर सकैनिंग मशीन तक एक प्रॉपर सोशल डिस्टन्स रहेगा, इस तरीके से इसका ख्याल रखा गया है, जो भी पैसेंजर तो जब पीछे की साइट पे आएंगे तो उसको लेने और रखने के लिए एक सोशल डिस्टंस को मेंटेंग करना बेहत जरूरी है इस तरीके से यहाँ पे इंतिजाम किये गए है साथ ही अगर बात की जाए बोर्डिंग पास की तो बोर्डिंग पास के लिए भी खास यह वै यहाँ पे और यहाँ पे लिखा गया है मेंटेंग वन मीटर डिस्टंस कुछ इस तरीके का यहाँ पे मेंटेंग वन मीटर डिस्टंस का यह सिंबॉल लगा के इस तरीके से पूरी लाइन बनाई गई है ताकि जो लोग जो पैसेंजर यहाँ पे आएंगे वो बोर्डिंग वारियर्स है, जो डॉक्टर है, जो मेडिकल स्टाफ है, उनके लिए भी इंतिजाम किया गया है, उनके लिए सीधा सिक्यूरिटी को उनको यहाँ पे एक अलग से लाइन बनाई गई है, और ये लाइन सीधा उनको फ्लाइट के पास ले जाएगी, तो कहीं न कहीं उनके एक अलग सुवीदा भी क्रियेट की गई है कि जो कोरोना वारियर्स है, उनके लिए और पूरे एरपोर्ट पर कोरोना को लेकर ये खास इंतिजाम भी किये गए है, तो जब भी लॉकडाउन खुलेगा, एक बार फिर एरपोर्ट काम करने लगेंगे, तो ये सारी चीजे को कोरोना को रोकने में, कोरोना को फैलने से रोकने में काफी एहम भूमी का आदा करेंगे, कामरामन उज्वलोजा के साथ, गोपी गांगर, एहम्दाबाद, करेंगे हैं यिस्वारी इंट टुछाउन. अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेर करना न भूले बिना ब्रेक वीडियो देखने के लिए आप हमारे तक आपको भी डाउनलोड कर सकते हैं नमस्कार